Hello good morning guys welcome and welcome back to the new vlog. So guys कैसे हैं सब? I hope अच्छे होंगे और मैं तो ठीक हूँ बट हाँ आप लोगों से सॉरी बोलना चाहती हूँ because मेरी आज जो व्लॉग है वो बहुत ज़्यादा लेट हो गया है। और लेट क्यों हुआ है वो मैं आपको बताती हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड का ना तबीयत कल से ठीक नहीं है, उनको फ़ीवर हो गया एक्चुअली मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है और सुबह सुबह उनको ऑफिस जाना होता है तो सुबह सुबह नहाना धोना फटाफट निकलना होता है, कोहरा इतना ज़्यादा रहता है और स्कूटी से जाते हैं तो थोड़ा ठंड वंड लग जाती है। तो बस वही तबीयत ख़राब थी तो सुबह से घर के कामों में बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ मैं, तो इसलिए व्लॉग मतलब एडिट करने का टाइम ही नहीं मिला। अभी मैं फ्री हुई हूँ और ये जो व्लॉग है ये कल का है, कल वीडियो ये वाला शूट किया था बट एडिट नहीं कर पाई थी, तो मैंने सोचा चलो अभी फटाफट से एडिट कर लेते हैं। आज तो खैर मैंने कोई वीडियो शूट भी नहीं किया है, अब देखूँगी थोड़ा तबीयत वगैरह सही हो जाएगी हस्बैंड की तब फिर शूट करूँगी। तो तब तक कल वाला व्लॉग जो मैंने शूट किया आप सभी के लिए एंजॉय करिए। तो टाइम बता दूँ, ये जो वीडियो है ये सुबह के टाइम का है, सुबह के साढ़े छः बजे का। तो बस झाड़ू पोछा लगा करके घर की साफ़ सफाई में लगी हुई हूँ। बच्चे भी उठ गए हैं और बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा ठंडी है। खैर अभी धूप तो नहीं निकली है, एकदम बहुत वैसा मौसम है, तो धूप निकलेगी तो इनको धूप में मैं बाहर बैठा दूँगी। अभी तो फ़िलहाल मौसम जो है वो बहुत कोहरे वाला है तो बाहर इनको नहीं हटाया था। और झाड़ू वगैरह लगा करके, क्योंकि मेड नहीं आ रही है मेरी आजकल, तो झाड़ू पोछा करके अब मैं आ गई हूँ किचन में। और ठंड मुझे <laughs> लगने लगी थी, एक्चुअली पानी का काम करो तो ठंड लगने लगती है, तो बस किचन में आ गई हूँ। अब खाना वाना बनाने की तैयारी करती हूँ। और जब झाड़ू पोछा कर रही थी तब मैंने स्वेटर उतार दिया था क्योंकि मुझे ना फिर पोछा वोछा लगाने में गीला हो जाता है स्वेटर, तो वैसे तो किचन में भी वो गीला हो ही जाएगा, लेकिन फिर भी ठंड लगने लगी थी तो पहन लिया। वैसे मुझसे स्वेटर वगैरह बिल्कुल भी पहना नहीं जाता है, जब बहुत ज़्यादा ठंड लगती है ना तभी मैं पहनती हूँ, वरना मैं ऐसे ही रहती हूँ। तो चलिए अभी तो ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है, सुबह का ही टाइम, मतलब वही सात बज रहे हैं शायद, सात या साढ़े सात बज गए होंगे। तो फटाफट से दाल और चावल जो है वो मैं चढ़ा देती हूँ। तो मैंने अरहर की दाल ले ली है और चावल ले लिए हैं, बड़े वाले कुकर में अरहर की दाल ले ली है। बर्तन भी सबसे पहले तो मैंने सुबह सुबह उठ के बर्तन मांजे हैं पूरे, और ज़्यादा तो नहीं थे, थोड़े बहुत जितने भी थे मैंने साथ के साथ में धुल लिए हैं, क्योंकि मेड पता नहीं कब आएगी कब नहीं आएगी, कुछ कह नहीं सकते उसका। फिर बर्तन बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो जाते हैं तो किचन में काम करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो सुबह उठ के सबसे पहले तो बर्तन धुले, फिर झाड़ू पोछा लगाया। बर्तन धुलने का वीडियो नहीं शूट कर पाई थी।
वैसे मथुरा में तो इस बार जितनी ठंड पड़ी ना, उतनी पिछले हम लोग दो साल से मथुरा में रह रहे हैं, बट इतनी ठंड पिछले दो सालों में मैंने नहीं देखी जितनी इस बार पड़ी है। इस बार लगातार मेरे को लग रहा है दस से पंद्रह दिन हो गए, अच्छे से धूप तक नहीं निकली है, जबकि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। बीच बीच में कोहरा होता था, फिर लेकिन धूप निकल आती थी। इस बार के जैसा ठंड बिल्कुल नहीं पड़ा है और अभी भी मुझे नहीं लग रहा कि धूप वगैरह निकलने वाली है, जबकि देखिए फोर्टीन फिफ्टीन डेट आने वाली है और कहते हैं कि खिचड़ी तक ही बस ठंड रहती है, उसके बाद फिर नहीं रहती है। फ़िलहाल मुझे नहीं लग रहा कि ठंड अभी <laughs> जल्दी जाने वाली है, क्योंकि बिल्कुल धूप नहीं निकल रही है। खैर, मैंने दाल चावल चढ़ा दिया और मैं अब सब्ज़ी निकाल ले रही हूँ। तो मैं सोच रही थी मिक्स वेज बना लूँ और ये यहाँ पर आलू प्याज रखे थे और उसके ऊपर आलू के पैकेट मैंने रख दिया था, मतलब जिस पन्नी में आई थी ना पॉलीथीन में, वो आलू का पॉलीथीन पूरा रख दिया था। तो कुछ प्याज सिता सिता सी गई थी, तो मैंने उसे अब खुला छोड़ दिया है क्योंकि ठंड है, धूप निकल नहीं रही, सब जगह मॉइस्चर मॉइस्चर हो गया है। तो दाल तो रेडी हो गई है, चावल भी रेडी हो गए हैं, तो दाल चावल मैं हटा दे रही हूँ। सब्ज़ी मैं कट करके लेकर आ गई थी। सब्ज़ी कट करने के लिए रूम में चली गई थी, ब्लोअर के सामने, थोड़ा सा ब्लोअर के सामने बैठ जाते हैं ना काम करते करते तो आराम मिल जाता है, और लगातार करते रहो तो बहुत ज़्यादा ठंड लगने लगती है। तो फ़िलहाल मैंने दोनों कुकर चढ़ हटा दिए हैं और ये कढ़ाई रखी है। रात में मैंने पूड़ियाँ बनाई थी तो उसमें रिफाइंड रखा हुआ था, तो मैंने रिफाइंड हटा के उसमें ऑयल डाल दिया है। अब सब्ज़ी बनाऊंगी, लेकिन वहाँ से पहले थोड़ा बर्तन जो है वो थोड़े बहुत हटा देती हूँ, क्योंकि मेरे को ना यहाँ पे सब्ज़ी बनाने में बहुत दिक्कत हो रही थी, बहुत बिखरा बिखरा सा लग रहा था। खैर यहाँ पे अभी पानी पड़ा है तो वाइपर मैं बाद में करूँगी, पहले सब्ज़ी छौंक देती हूँ, उसके बाद यहाँ पे साफ़ कर दूँगी। तो मैंने आज वही बैगन, आलू, टमाटर यही सब और शिमला मिर्च, मतलब मिक्स वेज, यही मैंने काट लिए हैं। तो अच्छी लगती है वैसे मिक्स वेज तो मुझे। तो देखिए दाल चावल सब्ज़ी एकदम रेडी है। सब्ज़ी खैर पक रही है, बस हाँ तीनों काम ये है कि मैं इन तीनों काम से फ्री हो गई हूँ। तो मैं दूध वाले जो बाल्टे होते हैं वो हस्बैंड को दे दे रही हूँ, मिल्क लेने वो जा रहे हैं। और साथ में ये जो रात का दूध रखा हुआ था इसको मैं थोड़ा गुनगुना कर दे रही हूँ, क्योंकि फ्रिज में रखा था तो बच्चों को अभी देना है। वैसे उठे हुए हैं वो काफ़ी देर के, लेकिन उठते ही ना उन्हें मिल्क दे दो तो मुँह बनाते हैं, इसलिए मैंने कहा चलो थोड़ा आधे एक घंटे तुम लोग खेलो, उसके बाद मैं दे दूँगी। तो फ़िलहाल अभी दे दिया है और बस अब मैं आटा भी लगा के रख दे रही हूँ साथ के साथ में। आटा लगाने के बाद फिर मैं नहाने चली गई थी और ये वीडियो है नहाने के बाद का। तो अभी फ़िलहाल मैं नहा करके आ गई हूँ, तो फटाफट से कॉम कर लेती हूँ, बाल मेरे वरना बहुत ख़राब से हो जाते हैं। और आयना अभी देखिए वो कॉपी लेकर के खड़ी हुई है, पढ़ रही थी वो भी, तो मैंने कहा चलो इसको भी बाल इसके सही कर देते, वरना इसके भी बाल जो है वो बहुत ज़्यादा उलझ जाते हैं नीचे, क्योंकि वो कपड़े के टच में रहते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा ख़राब से हो जाते हैं। तो इसकी भी मैंने कॉम कर दी, अब ये पढ़ेगी या फिर खेलने जाएगी वो वो जाने। फ़िलहाल मैं कपड़े धुलूँगी, क्योंकि मेरे जो कपड़े हैं वो आठ से नौ दिन के कपड़े इकट्ठे हो गए वॉशिंग मशीन में। अब मैं निकालती जा रही हूँ और आप लोग देखते जाइए कि कितने कपड़े इकट्ठे हो गए हैं। अब धुलने तो पड़ेगा, धूप निकले और चाहे ना निकले, अब धूप का तो वेट नहीं कर सकते क्योंकि पता नहीं, कुछ कह नहीं सकते। निकलती तो रोज़ है, अभी भी है, बट कपड़े सुखाने लायक धूप जो है वो नहीं निकल रही है कि जिसमें कपड़े डाल दो तो सूख जाए। ये देखिए, आप लोग देख सकते हो कितने ज़्यादा कपड़े इकट्ठे और ये एक बार में धुल भी नहीं पाएंगे। अब मैं पहले इसमें सिर्फ सेलेक्ट कर रही हूँ बच्चों के कपड़े। पहले बच्चों के कपड़े डालूँगी क्योंकि बच्चों के कपड़े कपड़े जो है ना वो सारे मशीन में जा चुके हैं। इनके पहनने वाले भी नहीं बचे जो ये लोग पहनती हैं घर पे, क्योंकि जीन्स वगैरह वैसे कपड़े ये पहनती नहीं है घर में डेली यूज़ में, लोअर ही पहनती हैं। तो मैंने पहले बच्चों के कपड़े मशीन में लगाए हैं, इनके कपड़े एक बार धुल जाए उसके बाद फिर मैं अपने डाल दूँगी। बेडशीट भी है बहुत ज़्यादा तो वो सब डालूँगी। और उसके बाद यशी को मैंने खाना दिया था, ये दोपहर का वीडियो है मतलब दोपहर का डेढ़ या दो बजे का है तो इसको मैंने खाना दिया था तो ये छोड़ के ही चली आई थी, खाई ही नहीं है। खाना खिलाने के बाद फिर मैंने थोड़ा बहुत वीडियो एडिट की थी तो वही डेढ़ दो घंटे लग गए थे। फिर ये शाम के टाइम का वीडियो है, साढ़े चार बजे का तो मैं यहाँ पर मिल्क गर्म करके बच्चों को दे रही हूँ। और अभी मेरे को शाम का और भी बहुत सारा काम है, एक तो कपड़े भी लगा रखे हैं ना मशीन में तो बार बार मशीन भी देखनी पड़ रही है। जैसे वो बंद हो जाती है तो उसका टाइमर जब हो जाता है तो फिर से पानी चेंज करके लगाना दोबारा तो बस उन सब कामों में लगी हुई हूँ। और अब मिल्क पी रही है आयना, साथ में जा रही थी, कह रही थी मैं नीचे जाऊँ खेलाऊँ तो मैंने कहा चलो ठीक है तुम खेलो, सॉक्स पहन के जाओ, सॉक्स पहना दिया उसे। और मशीन मेरी जो टाइमर था वो हो गया है तो मैं इसका पानी निकाल दे रही हूँ और ये अपने आप नहीं निकलता है, इसको पकड़ के रखना पड़ता है। अगर पकड़ो नहीं तो फिर वो बंद हो जाता है, फिर पानी नहीं निकलता है, इसीलिए जब तक इसका पानी निकलता है तब तक मुझे वहीं रहना पड़ता है। और फिर बालकनी वालकनी सब धुली थी सुबह ही तो फिर ये दोबारा से मशीन का पानी निकला, गंदा हो गया। मैंने कहा चलो साथ के साथ में वाइपर कर देते हैं, नहीं फिर और गंदा हो जाएगा, पैर पैर बन जाते हैं। तो अभी मशीन जो है वो चल रही है और तब तक मैं आ गई थी यशी को लेकर के रूम में। अभी आयना की मैम जो है ट्यूशन पढ़ाने वाली वो भी आ गई हैं, तो वो हॉल में पढ़ा रही हैं उन, उसको और मैं साथ में इसी टाइम पे यशी को भी पढ़ा देती हूँ, वो पढ़ लेती है इस टाइम पे, वरना जिस टाइम आयना खेलती होती है उस टाइम वो बिल्कुल भी नहीं मन करता उसका पढ़ने का, तो इसीलिए पढ़ने बैठाया था। और फिर मेरी जो मेड है मैडम आ गई थी, तो मैंने कहा चलो आ गई हो तो तुम्हें चाय बना के पिला देती हूँ, कम से कम नागा वागा तो नहीं करेगी, मतलब गोला तो नहीं मारेगी। तो मैंने चाय उसके लिए बना दी थी, तो अभी फ़िलहाल उसको दे दी है चाय। और अब मैंने फिर ये जो दो कप हैं वो एक अपने लिए ले लिया था और एक आयना की मैम के लिए ले लिया था।
तो फ़िलहाल चाय पीने के बाद दोबारा से आ गई हूँ बालकनी में और जो कपड़े ड्राई हो गए हैं आयना यशी के तो उनको फैला दे रही हूँ। ये जो चेयर में रखे हैं, ये ड्राई कर दिए हैं और इसमें सिर्फ़ आयना यशी के हैं और बाकी दोबारा से मशीन लगाई है, सिर्फ़ अपने <laughs> कपड़े डाले हैं मैंने तो वो भी जब धुल जाएँगे तो उन्हें भी ड्राई कर दूँगी। अब धूप निकलेगी तो ठीक, वरना पंखे में सुखाए जाएँगे। तो फ्रेंड्स, अभी आठ बज रहे हैं और मैं बनाने जा रही हूँ आलू टमाटर की सब्ज़ी। थोड़ी सी मिर्च भी कट कर ली है तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं। ये वीडियो है शाम के साढ़े सात बजे का तो हस्बैंड बस आने ही वाले हैं ऑफ़िस से तो मैं फटाफट से यहाँ पे सब्ज़ी बना ले रही हूँ। और आज का व्लॉग आप सभी को कैसा लगा है, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आए हो तो लाइक कर दीजिएगा और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। और मिलते हैं आपसे कल न्यू व्लॉग में। मैं यहाँ पे बना रही हूँ सब्ज़ी और आयना यहाँ पर बैठ के नमकीन खा रही है। साथ में खिड़की यहाँ है जस्ट सामने तो यहाँ से देखती जा रही है कि पापा कब आएँगे। देख रही है कि स्कूटी आ रही है कि नहीं आ रही।